नमस्कार साथियों, तो फिर से आपका स्वागत है एक बार Pavitra Secrets के ज़बरदस्त नए वीडियो में। तो साथियों, आज हम बात करेंगे Electrical Engineering interview questions. हाँ जी, Electrical Engineering interview questions के बारे में। कमेंट बॉक्स में मेरे एक साथी ने मुझसे पूछा कि सर आप Electrical Engineering interview questions के बारे में एक वीडियो बनाइए, तो मैंने उसी के बारे में एक वीडियो नया बनाया है। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है साथियों। इसमें मैं interview से जुड़े हुए कई रहस्य खोल दूँगा और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर जो भी हैं, चाहे वो फ्रेशर हैं चाहे वो एक्सपीरियंस्ड हैं, वो ये वीडियो एंड तक जरूर देखें। हर जगह पे आपको कुछ ना कुछ नया इंसाइट मिलता रहेगा। और हो सकता है आपको लगे ये सब मुझे आता है, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि हम थोड़ा जब आगे बढ़ते हैं वीडियो में तो हमें नई-नई जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो प्लीज़ आप सेवन टू टेन मिनट्स के लिए पेशेंस रख के मेरा ये वीडियो एंड तक देखिएगा। तो आपका Electrical Engineering interview के लिए ऑफर आ चुका है, कॉल आ चुका है, अब आपको interview देने जाना है या टेलीफोनिक interview फर्स्ट राउंड पे होना है। तो साथियों, now important क्या है? इंपॉर्टेंट ये है साथियों कि एम्प्लॉयर आपसे क्या चाहता है, ना कि ये इंपॉर्टेंट है कि आपको क्या आता है। मैं फिर से दोहरा रहा हूं, यह इंपॉर्टेंट नहीं है कि आपको क्या आता है, इंपॉर्टेंट यह है कि एम्प्लॉयर आपसे क्या चाहता है। यानी कि जहां आप नौकरी देने, जहां आप नौकरी करने जा रहे हैं, जो आपको नौकरी देने जा रहा है वो आप में क्या कैपेबिलिटी, क्या एबिलिटी देख रहा है, ढूंढ रहा है, that is the most important. और अगर आप इस बुलावे में हैं कि मुझे जो है पूरा Electrical Engineering बहुत अच्छे से आती है और मैं फोड़ के रख दूँगा, तो ये भुलावा वहाँ पे नहीं चलता है साथियों। क्यों नहीं चलता है? आपने ग्रेजुएशन डिग्री में बहुत बढ़िया पढ़ाई करी, बहुत अच्छी आपने थ्योरी पढ़ ली, लेकिन प्रैक्टिकल आपको उतना एक्सपीरियंस अभी नहीं है। सेम यही चीज़ एक्सपीरियंस होल्डर Electrical इंजीनियर के लिए भी लागू होती है। वो अभी किस डोमेन में काम कर रहा है, अब उसको जाना कहाँ पर है, ये बहुत मायने रखता है साथियों। तो पहली चीज़ जो आपको जाननी है, हु इज योर एम्प्लॉयर, आपका एम्प्लॉयर कौन है? क्या वो एक प्रोसेस इंडस्ट्री है या वो एक पावर प्लांट है जहाँ आपको Electrical Engineering की स्किल अपनी सेल करनी है? प्रोसेस इंडस्ट्री, प्रोसेस इंडस्ट्री का मैं एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे डीसीएम श्रीराम कंसोलिडेटेड लिमिटेड एक कंपनी है, ठीक है, कोटा राजस्थान में कंपनी है। वो श्रीराम यूरिया खाद बनाती है, उसका कार्बाइड का भी एक प्लांट है, उसका कास्टिक सोडा का भी एक प्लांट है। अब नाउ बेसिक Electrical Engineering तो हर जगह पे सेम है, जहाँ पर पावर ट्रांसफार्मर आते हैं, मोटर्स आती हैं, जनरेटर्स आते हैं, रिलेज आती हैं, ये सब। लेकिन कई बार प्रोसेस, यानी कि अगर आप डीसीएम श्रीराम में कास्टिक सोडा डिपार्टमेंट के Electrical इंजीनियर पोस्ट के लिए जा रहे हैं, देन वो आपका इंटरव्यूअर, इंटरव्यूअर कौन होता है? जो आपका interview ले रहा है, वो आप में कास्टिक सोडा से रिलेटेड, अ, जो है वो स्किल पाना चाहता है, देखना चाहता है। कास्टिक सोडा में काम करने के लिए जो प्रोसेस इंडस्ट्री होती है, कास्टिक सोडा प्लांट बना, जो कास्टिक सोडा बनाती है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो इलेक्ट्रिकल के लिए होता है वो होता है रेक्टिफायर ट्रांसफार्मर। रेक्टिफायर ट्रांसफार्मर यानी बड़े-बड़े ट्रांसफार्मर होते हैं जो कि बहुत हाई वोल्टेज डीसी बनाते हैं। फिर वो then plates में वो डीसी जाती है, वहां पर वो एज ए इलेक्ट्रोड फिर आगे प्रोसेस होता है। तो अगर आप रेक्टिफायर ट्रांसफार्मर के बारे में नहीं जानते हैं आप उस interview में फेल हो जाएंगे। अगर आप रेक्टिफायर ट्रांसफार्मर के बारे में नहीं जानते हैं आप उस interview में फेल हो जाएंगे। क्यों हो जाएंगे? क्योंकि अरे भाई इंटरव्यूअर आपसे क्या चाहता है, आपको जो आता है वो नहीं, इंटरव्यूअर आपसे क्या चाहता है। नाउ अगर आप तो पहले आपको देखना पड़ेगा मैं interview कहां देने जा रहा हूं, क्या वो एक प्रोसेस इंडस्ट्री है, मुझे किस पोस्ट के लिए, किस काम के लिए वो लोग ले रहे हैं। Then आपको उस कंपनी का गूगल आउट करना पड़ेगा। साथियों बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बिना तैयारी के लड़ाई लड़ने मर ज-, मत जाइए, हार जाएंगे। लड़ना पड़ेगा। लड़ने के लिए क्या है, रणनीति बनानी पड़ेगी, स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी। तो interview स्ट्रेटेजी क्या होती है, पूरी प्लानिंग करनी पड़ती है, लगना पड़ता है। दो से तीन दिन आपको तकरीबन आठ से बारह घंटे लगेंगे, तब जाके कुछ ना कुछ हर दिन लगेंगे, तब जाके एक अच्छा interview दे पाएंगे, तब जाके सेलेक्ट हो पाएंगे, तब जाके खुशियां आ पाएंगी। तो गूगल आउट करना है कि आपका कंपनी कौन सी है, अब वो कंपनी जो है उस प्रोसेस में वो किस तरह काम होता है। Then आपको पता करना है क्या मेरा कोई फ्रेंड, क्या मेरा कोई भाई, क्या मेरा कोई कजिन इस प्रोसेस इंडस्ट्री से रिलेटेड है। Then आप जो है लिंक्डइन में जा सकते हैं, वहाँ पे लोगों को फॉलो कर सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं, गूगल आउट करके उस प्रोसेस इंडस्ट्री के बारे में पता कर सकते हैं। ये सब आपको जानकारी लेके, नॉलेज लेके, then आपको वो तैयारी उस हिसाब से अपने इलेक्ट्रिकल की करनी है। Then आपको interview में एंट्री मारनी है। साथियों आप interview क्रैक कर देंगे, आप interview फोड़ के रख देंगे। नेक्स्ट है कि अगर आप पावर प्लांट में interview देने जा रहा है, जो जनरेट, जनरेशन प्लांट होता है, तो जनरेशन प्लांट में Electrical Engineering में जनरेटर सबसे इंपॉर्टेंट होता है। जनरेटर है, फिर then generator का जो पावर रिले होती हैं, जो जनरेटर की रिलेज होती हैं, वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। तो आप कहाँ interview देने जा रहे हैं पावर प्लांट में, तो वो आपसे क्या पूछने वाला है। प्राइवेट इंडस्ट्री है तो वो आपसे जनरेटर के बारे में पूछेगा, वो आपसे रिलेज के बारे में पूछेगा, जनरेटर रिले के बारे में पूछेगा, जनरेटर के डिफरेंट प्रोटेक्शंस के बारे में पूछेगा, जनरेटर के रिले कोऑर्डिनेशन के बारे में पूछेगा, पावर ट्रांसफार्मर के बारे में पूछेगा, मोटर्स के बारे में पूछेगा, 6.6 केवी स्विच गियर के बारे में पूछेगा, पीसीसी के बारे में पूछेगा, एमसीसी यानी मोटर कंट्रोल सेंटर के बारे में पूछेगा, पावर कंट्रोल सेंटर के बारे में पूछेगा। Then उसके पावर ट्रांसफार्मर जिस वोल्टेज पर जो है इलेक्ट्रिसिटी को अपग्रेड कर रहे हैं, या तो 132 पे कर रहे होंगे 220 केवी पे कर रहे होंगे 400 केवी पे कर रहे होंगे तो वो उस ग्रिड सब स्टेशन के बारे में पूछेगा। साथियों, ये सारी तैयारी आपको करनी है, तब जाके एक आप एक अच्छी जॉब गेन कर पाएँगे। सो आपको रणनीति के साथ आगे बढ़ना है, सिर्फ पढ़ने से काम नहीं चलेगा साथियों। अगर आपने मेरा interview असेसमेंट शीट में क्या-क्या होता है, यानी कि जब इंटरव्यूअर आपके सामने बैठा है वो किन-किन बातों पे आपको मार्क्स दे रहा है, अगर वो आपने मेरा वीडियो नहीं देखा तो आप बहुत कुछ लाइफ में मिस कर रहे हैं। उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा कि, कि वो किसी भी फील्ड के interview के लिए है कि जब इंटरव्यूअर आपके सामने बैठता है, जो interview ले रहा है उसके हाथ में जो शीट होती है वो किन-किन पॉइंट्स पर आपको मार्क्स दे रहा होता है। तो साथियों आगे हम चलते हैं कि इलेक्ट्रिकल बेसिक्स के बारे में तो आपको चाहे प्रोसेस इंडस्ट्री में आप जाएं, चाहे पावर प्लांट में जाएं, बेसिक्स तो हर जगह सेम है। जैसे ट्रांसफार्मर बेसिक्स है, मोटर जो है एक बेसिक चीज़ है, पैनल्स में किस तरह काम होता है, प्रोटेक्शन जो है बेसिक प्रोटेक्शंस क्या-क्या होते हैं, ये सब आपको पता होना चाहिए। जो बेसिक है वो तो हर जगह पूछे ही जाएंगे। नाउ उसके बाद आता है अब उस प्लांट, उस प्रोसेस इंडस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन जिसकी आपको विशेष तौर से तैयारी करनी है, जो मैं ऑलरेडी कैसे करनी है आपको बता चुका हूं। अब एडवांस, इलेक्ट्रिकल एडवांस, वो एडवांस का मतलब यही है कि वो इंडस्ट्री किस फील्ड में है ना, उसमें मेन मेन चीज़ों की आपको तैयारी करनी है कि generator, relay setting, relay coordination, islanding. अगर आप पावर प्लांट में interview देने जा रहे हैं, then वो पूछेगा कि भाई आप आईलैंडिंग के बारे में जानते हैं क्या, कि अगर मेरा सारा सप्लाई कट हो जाए तो किस तरह से मेरा जो पूरा सिस्टम है वो ग्रिड से आइलैंड हो जाता है। Then आप जो है 6.6 केवी स्विच गियर के बारे में आपसे जानकारी ली जाएगी। अब गूगल आउट जो है करना है आपको कंपनी के बारे में, ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। Now last चीज़ जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है साथियों, मैं फिर से बोल रहा हूं, जो आपको आता है वो बहुत अच्छी बात है, वो ज्ञान वो नॉलेज आप अपने पास में रखिए, वो interview के दौरान आपके इमारत की नींव है वो जो आपको आता है। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, जो ऊपर जो एक महल आप खड़ा कर रहे हैं उस समय, तो वो जो महल है वो कैसे खड़ा होगा, वो महल खड़ा होगा साथियों तैयारी से, ज्ञान से। तो इंटरव्यूअर यानी जो interview ले रहा है वो आप में क्या देखना चाहता है। अब मैं एक रहस्य और सबसे शानदार बात आपको बताता हूं कि जो इंटरव्यूअर है वो आपसे क्या पूछेगा, वो वो पूछेगा साथियों जिस माहौल में वो बैठा हुआ है। यानी कि अगर कोई डीसीएम श्रीराम में आप कास्टिक सोडा प्लांट में interview देने गए तो वहां पे interview कौन लेगा, जो कास्टिक सोडा प्लांट का हेड है।
दूसरा interview में कौन बैठेगा? जो कास्टिक सोडा प्लांट के इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट का हेड है, यही बैठेंगे, और एक एचआर का बंदा बैठेगा, ये बैठेंगे साथियों। अब वो लोग आपसे क्या पूछेंगे? वो पूछेंगे कास्टिक सोडा ऑपरेशन इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड चीजें, यानी रेक्टिफायर ट्रांसफार्मर में प्रोटेक्शन किस तरह होता है, क्या आप एसी टू डीसी कन्वर्जन के बारे में जानते हैं, क्या ये सब जानते हैं, वो ये सब बातों पे जोड़ देंगे। क्यों देंगे? क्योंकि वो दिन रात इसी माहौल में बैठे रहते हैं। जब उनके दिमाग में वही सब बातें हैं तो वही सब तो वो आपसे पूछेंगे जो उनके दिमाग में हैं। तो साथियों ये ध्यान रखिएगा, सामने वाला क्या सोच रहा है, किस माहौल में बैठा हुआ है, फिर वो आपसे क्या पूछ रहा है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ये सब साथियों जो मैंने इस वीडियो में बताया, अगर आप उस स्टेप बाय स्टेप तैयारी करेंगे, पेपर वर्क से तैयारी करेंगे, तो आप 100% जो है वो अपना interview क्रैक कर पाएंगे। ये मेरा आपको चैलेंज है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। इतने ज़बरदस्त वीडियो होते हैं ग्राउंड रियलिटी बेस्ड, जो हर वीडियो आपकी लाइफ को बदलने की ताकत रखता है या कुछ ना कुछ इनपुट तो देने की ताकत रखता ही है। मैं हूं 17 year experience human resource professional Nishant Chaudhary, Pavitra secret channel की तरफ से। Good bye.